बच्चों को नमस्कार। आज बात हम करने जा रहे हैं eleventh class mathematics R D Sharma eleventh question exercise 12.2 mathematical induction. Mathematical induction आप जानते हैं, गणितीय आगमन सिद्धांत। अब बोले तो और टफ हो गया, अंग्रेजी से हिंदी तो टफ हो रही है। हाँ जी, टफ होती है। क्या तरीका होता है, इसको वेरीफाई किया जाता है, इसका इंट्रो आप जानते होंगे, ठीक है। तो हम केवल डायरेक्ट क्वेश्चन बताते हैं कि हम पहले इस फार्मूले को चेक करते हैं। हम कोई फार्मूले को कोई सीरीज बना करके कोई फार्मूला लगा के प्रूफ नहीं करेंगे, हम केवल चेक करेंगे। चेक करने का तरीका तरीका था, एन को वन लिखेंगे और देखेंगे L H S R H S same आ रहा नहीं आ रहा। फिर एन को के मान लेंगे सही आ रहा है, ठीक है, और के प्लस वन के लिए प्रूफ करेंगे। तो स्टेप वन क्या होता है, for n is equal to one, तो एल एच एस की वैल्यू क्या आएगी, ये ध्यान रखिएगा, n is equal to one यहाँ नहीं लिखा जाता है, ठीक है। वन का मतलब होता है एक स्टेप, तो यानी एल एच एस टू आएगा, वहां भी रखोगे तो टू आएगा। लेकिन अगर हम आप कहें n is equal to two के लिए प्रूफ करो और रखो यहाँ एन को टू, तो नहीं आएगा, दोनों इक्वल। टू का मतलब होता है दो स्टेप इसके साथ हो जाएगा, ठीक है। और आर एच एस की वैल्यू क्या आएगी, एन को वन लिखो यहाँ पर, तो आएगा one by two, one into three plus one, तो फोर आएगा, फोर अपॉन टू टू आएगा। तो आपने क्या दिखा कि L H S is equal to R H S, so given statement is true for n is equal to one, है ना। पहला स्टेप हो गया। दूसरे स्टेप में क्या करते हैं, रास्ते में एक n की कोई भी जनरल वैल्यू ले लेते हैं, टू थ्री फोर फाइव नहीं लेंगे। आप कहेंगे क्यों नहीं लेंगे भाई, two three four five six seven ले लो आप, पचास तक ले लो। हम कहेंगे इक्यावन में गलत है ये, तो आप एक जनरल वैल्यू ले लेते हैं के, और आप ये कह देते हैं कि के के लिए सही है, let it is true for n is equal to k। इस वीडियो में एलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन अपलोड होंगे, तो इसलिए हम ट्वेल्थ में कोई भी स्टेटमेंट नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट लिख देंगे। तो ट्रू कर दो तो ये क्या आएगा, two plus five plus eight up to three k minus one is equal to one by two k into three k plus one. यानी आपने इसको सही मान लिया, आपने वेरीफाई नहीं किया। लेकिन इसके बाद की जो वेरिकेटिंग है, step three, for n is equal to k plus one हम सही मानेंगे। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन वन में एन को के प्लस वन लिखेंगे, इक्वेशन टू का इस्तेमाल करेंगे के वाला, क्योंकि इन्होंने भाई साहब ने डायरेक्ट गाड़ी को पास कर दिया था ना, इसका इस्तेमाल करेंगे और देखेंगे दोनों सही हैं कि नहीं है। लेकिन एन को के प्लस वन कुछ टीचर्स दोनों साइड लिख करके लगाते हैं, वो भी सही है। हम एल एच एस लेते हैं, वहाँ एन को के प्लस वन लिखेंगे, आर एच एस में अपने आप आ जाएगा। तो taking L H S of equation one, taking left hand side of equation one, एल एच एस ले लो इसका, एन को के प्लस वन लिखना है तो आएगा two plus five plus eight. देखो अगर यहाँ पर के प्लस वन लिखोगे तो बन क्या जाएगा, ये आ जाएगा three k plus one minus one, तो three k plus three minus one यानी आप बचेगा थ्री के प्लस टू, ये तो आएगा ना। और इसके पहले स्टेप में क्या आएगा, देखो यहाँ से आप एक तो यही स्टेप आएगा, और वैसे भी तीन तीन का अंतर है तो थ्री माइनस कर दो उसमें उठा करके, तो आएगा थ्री के माइनस वन। यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखिए यही चीज लिखी है ना, तो इसकी जगह ये लिखा जा सकता है, तो इस इक्वेशन का इस्तेमाल कर दो, यूजिंग इक्वेशन टू। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या लिख सकते हैं, one by two k into three k plus one plus three k plus two. अब देखिए ध्यान से, हम इसको कैलकुलेट करें इसके पहले ये चेक कर लें कि अगर हम राइट हैंड साइड में एन को के प्लस वन लिखते हैं तो आना क्या चाहिए। देखो यहाँ पर आना चाहिए वन बाई टू, एन की जगह के प्लस वन आना चाहिए, और यहाँ लिखेंगे तो आएगा थ्री के प्लस टू, ये आना चाहिए। ठीक, ये आ जाएगा तो हमारा जो आंसर है वो सही माना जाएगा, है ना। तो देखो ध्यान से, कुछ कॉमन तो दिख नहीं रहा है, तो आपको फिलहाल ब्रैकेट खोलना पड़ेगा। आप कहेंगे दिख नहीं रहा वाजपेयी जी, देख नहीं रहे हो, आ तो रहा है थ्री थ्री के प्लस टू, भैया यहाँ प्लस लगा हुआ है, they they will be in multiplication. तो आपको फिलहाल क्या करेंगे कि वन बाई टू तो बाहर लिख दो, यानी एलसीएम ले लो और ब्रैकेट खोल दो, तो आएगा three k square plus k plus, अब देखो टू जो एलसीएम लोगे ना तो टू यहाँ मल्टीप्लाई में आएगा ना, और ब्रैकेट खुलेगा तो कितना हो जाएगा ये six k plus four, one by two, ये आएगा three k square plus seven k plus four. इसको फैक्टराइज करो तो वन बाई टू, चार तिया बारह, चार तीन सात, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम, तो three k square plus three k plus four k plus four, LCM लेना आप जानते हैं इसलिए हम ज़्यादा इसमें समझा नहीं रहे। यहाँ से थ्री के कॉमन ब्रैकेट में के प्लस वन, यहाँ से फोर कॉमन ब्रैकेट में के प्लस वन, और यहाँ से के प्लस वन कॉमन ब्रैकेट में थ्री के प्लस फोर। अब बताइए अगर मैं एन को k plus one right hand side में रख देता तो हमारा आंसर क्या आता, यही तो आता ना, यही तो आ रहा है। आए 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 आए, एक मिनट जरा, सॉरी, ये कैलकुलेशन हम ये देख रहे थे ना, ये तो इसका कैलकुलेशन था। यहाँ रखेंगे एन को के प्लस वन तो यहाँ फोर ही आएगा भाई, गलती से हम ये वाला देख रहे थे ना, ये तो हमने जब के प्लस वन लिखा था लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ बताया था, सॉरी ये सही आ रहा है, तो यही तो आर एच एस है।
So this statement is true, so this statement is true for n is equal to k plus 1 also. So it is true, it is true for all the values of n belongs to natural number. ऐसे मैथमेटिकली लिख दूँ, ठीक है। तो ये जो हम लैंग्वेज लिख रहे हैं अगले क्वेश्चन में नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। अब देखिए ट्वेल्थ क्वेश्चन, देखिए ट्वेल्थ क्या कह रहा है, one into three plus two into four plus three into five plus n into n plus two is equal one by six n n plus one two n plus seven. ये आपको प्रूफ करना है, ये आपको प्रूफ नहीं करना है, ये आपको वेरीफाई करना है। Mathematical Induction से इसको चेक करना है कि इज इट करेक्ट और नॉट। क्या तरीका बताया गया, स्टेप वन ले लीजिएगा, for n is equal to one, तो एल एच एस की वैल्यू क्या आएगी, वन इंटू थ्री, बोले टू थ्री। आर एच एस की वैल्यू क्या आएगी, आर एच एस में एन को वन लिखो तो one by six into one into two into सात दो नौ, तीन दूनी तीन त्रिक नौ, तीन दूनी छः, दो दो कट जाएगा, ये भी थ्री आ, तीन आ रहा ना। तो आपने क्या देखा, L H S is equal to R H S, so it is true for n is equal to one, ठीक है। ये आप लिख चुके हैं पहले क्वेश्चन में। स्टेप टू में क्या करेंगे, for n is equal to k, इसको आप सही मान लेंगे, यानी एन को के लिख दो तो क्या आएगा, one into three plus two into four plus so on plus k into k plus two is equal to one by six k into k plus one into two k plus seven. ये हमने सही मान लिया है। क्वेश्चन नंबर टू। तीसरा स्टेप क्या है, n is equal to k plus one लिखेंगे। तरीका क्या हमने बताया, हमने कहा कि इस इक्वेशन में आप एल एच एस ले लीजिएगा और उसमें एन को के प्लस वन लिख दीजिएगा। लिखिए, तो मैं जरा यहाँ से लिखना शुरू करता हूँ, जगह ज़्यादा चाहिए ना। तो यह आएगा one into three plus two into four plus, देखो जब आप एन को के प्लस वन लिखेंगे तो ये भाई साहब तो यहाँ के प्लस वन आ जाएगा, है ना, और ये भाई साहब दो ज़्यादा हैं तो के प्लस थ्री आ जाएगा। और इसके पहले क्या आएगा, देखो वन से टू आया है, नाइन्टी परसेंट क्या, ये तो हंड्रेड परसेंट यही आना है। लेकिन अगर चेक करना चाहें तो यहाँ से एक कम कर दो तो के हो जाएगा, उससे एक कम कर दो तो के प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू देख रहे देख रहे हैं आप, यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू आपको सेम मिल रही है ना, तो इस इक्वेशन का इस्तेमाल कर दो, यूजिंग इक्वेशन टू, तो ये क्या बन जाएगा, one by six into k into k plus one into two k plus seven is plus, ये जो बचा हुआ है आगे k plus one into k plus three. अब देखो इसको सॉल्व करें, इसके पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि अगर हम राइट हैंड साइड में n को k प्लस वन लिखते हैं तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा। देखो अगर आप n को k प्लस वन लिखते हैं तो यहाँ तो आएगा वन बाई सिक्स, यहाँ आएगा k प्लस वन, यहाँ आएगा k प्लस टू, और यहाँ जब k प्लस वन लिखोगे ना तो आएगा two k plus two plus seven, तो यहाँ पर टू के प्लस नाइन आएगा ना। ये रिजल्ट आपको आना चाहिए। अगर ये रिजल्ट इसको सॉल्व करके आ रहा है, इसका मतलब ये statement n is equal to k plus one के लिए भी सही है। सॉल्व कर लेते हैं। देखो यहाँ पर k प्लस वन तो एलसीएम हो गया, दो स्टेप है ना यहाँ पर, तो हमने k प्लस वन एलसीएम ले लिया है ना। यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा आपका k into two k plus seven whole upon six plus ये k प्लस थ्री आएगा, है ना। सिक्स ले लो एलसीएम, ये कॉमन बोला, शायद एलसीएम बोल गए, ये कॉमन हो गया। सिक्स लिया एलसीएम तो आएगा k into two k plus seven और प्लस सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा k प्लस थ्री का, और अपान सिक्स को बाहर कर दो, बार बार होल अपान लिखना पड़ेगा, तो k प्लस वन अपान सिक्स। अब देखो ध्यान से, ब्रैकेट को खोल दीजिएगा तो आएगा two k square plus seven k plus six k plus three upon six लिखा है यहाँ पर, तो k प्लस वन अपान सिक्स ये आएगा टू के स्क्वायर सात छः तेरह के प्लस थ्री। तो इसको आपको फैक्टराइज करना पड़ेगा, ठीक है।
देखिए ये जब ब्रैकेट खोला तो गलती से थ्री लिख गए थे, छत्रू का अठारह होगा, ठीक है। अब फैक्टर क्या होता है, एटीन का टू से मल्टीप्लाई करो तो एटीन टू जा
थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स कैसे टुकड़े
टुकड़े जिनका सम थर्टीन हो,
तो नौ चौक तेरह, नौ चार तेरह होता है, नौ चौक छत्तीस होता है। तो इसको क्या लिखेंगे, के प्लस वन, और इधर क्या लिखेंगे, two k square plus nine k plus four k plus अठारह अपान सिक्स। तो के प्लस वन, अब फैक्टर करिए, यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है, यहाँ से आपको केवल के कॉमन दिख रहा है, तो क्या बचेगा, टू के प्लस नाइन बचेगा, और प्लस यहाँ से टू कॉमन दिख रहा है तो टू के प्लस नाइन बचेगा, होल अपान सिक्स। ऊपर से क्या कॉमन दिख रहा है, के प्लस वन पहले से था, यहाँ से टू के प्लस नाइन कॉमन है, यहाँ के प्लस टू बचेगा अपान सिक्स। यही तो आना चाहिए था आर एच एस में, यही आर एच एस में आ रहा है।
So this statement is true for n is equal to k plus 1.
It is, it means it is true for all the values of n, ठीक है। तो ये आपका हो गया ट्वेल्थ क्वेश्चन। ओके।